हेलो एवरीवन, मैं कल्पना अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज का टॉपिक देखते हैं, jalvayu. तो देखिए jalvayu हम लोग देख रहे थे, जिसका फर्स्ट पार्ट हम लोग कवर कर चुके हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने जितना कवर किया था, अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके आप इसका फर्स्ट पार्ट देख लीजिए, क्योंकि वो आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आज हम देखेंगे इसका सेकेंड पार्ट। तो चलिए इसको देखते हैं, climate. और अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे सबसे पहले। चलिए देखते हैं आगे। तो देखिए क्या है, हाँ देखिए इधर से हमें देखना था, हमारा कुछ ज़्यादा चैप्टर नहीं हुआ था, लेकिन काफ़ी हद तक चीज़ें हमने समझी थी, ठीक है। और मतलब कुछ बच्चे क्या कहते हैं कि आप इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट बताइए। अगर आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट देखने हैं या आपको वन लाइनर पढ़ना है तो आप NCERT क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। लूसेंट वगैरह पढ़ लीजिए, किरण की किताब पढ़ लीजिए, और भी बहुत सारी आपकी पब्लिकेशन की किताब आती हैं। अगर आपको वन लाइनर देखना है और आपको वनडे एग्जाम में बैठना है तो आप लोग आराम से कोई मतलब रट्टा मारने वाली किताब से आराम से चीज़ें पढ़ सकते हैं और वन लाइन जो क्वेश्चन हो गए आपके एग्जाम में वो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन इधर जो बात है आपकी वो आपको लिखना है, ठीक है। अगर आप यूपी PCS यानी आप स्टेट PCS या फिर UPSC के रिटन एग्जाम में बैठते हैं तो उधर आपका काम नहीं चलेगा इससे, ठीक है। उधर आपका काम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट से नहीं चलेगा। तो आप इसको बात को बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए कि NCERT के इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट, आपको NCERT की एक एक लाइन गहराई से समझनी होगी, तभी आप निबंध या फिर आप निबंध लिख सकते हैं, या फिर जो क्वेश्चन आपके रिटर्न में आते हैं भूगोल से रिलेटेड या किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, तभी आप उसको लिख सकते हैं, ठीक है। जो आपकी देखिए जो आपकी NCERT है, NCERT अगर आप पूरी पढ़ लेते हैं 6 से 12 तक की, तो उससे कोई भी एग्जाम आपका क्वालिफाई नहीं होने वाला, ठीक है। और मतलब और उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, सिर्फ NCERT से आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं होगा। लेकिन अगर आप NCERT पढ़ते हैं तो आप रिटन एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो है लिखने के लिए इसमें बहुत सी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, क्योंकि वो जो चीज़ है ना हर एक शब्द को बड़े ही गहराई से इसमें समझा रखा है, ठीक है। यानी अगर कोई बच्चा भी बुक को पढ़े और वो अपने आप से समझना चाहे तो वो हर लाइन को अपने आप समझ जाएगा, ठीक है। उसको मतलब किसी को टीचर की ज़रूरत नहीं है NCERT पढ़ने के लिए, यानी कोई भी इंसान अपने आप से समझ सकता है NCERT पढ़ के कि इस टॉपिक में क्या दिया हुआ है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हम लोग, आगे देखते हैं। बाकी देखिए सीधी बात यह है कि हमें जो है NCERT का एक एक पॉइंट कुछ नहीं होने वाला है, NCERT के हमें डिटेल से चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। तो इसमें आपको कमेंट करने की वाली ज़रूरत नहीं है कि आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएं, आप अंडरलाइन करके बताएं। तो अगर इससे अगर आप अंडरलाइन करके अगर आप देखते तो उससे आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। और फ़ायदा नहीं होगा तो पढ़ने का भी मतलब कोई फ़ायदा नहीं है। चलिए अब आगे देखते हैं, अक्षांश की बात कर लेते हैं। स्थिति तथा उच्चावच संबंधी कारक। तो हमने कल पढ़ा, कल हमने कुछ चीज़ें पढ़ी थी। अब हम देखते हैं कि उस पर क्या है कि उच्चावच, जैसे आपका जो है इसमें हमने देखा था मानसून, मानसून आता है आपका, लेकिन मानसून ही हमने देखा था इंडिया में अलग अलग है। हमने देखा था जम्मू कश्मीर, हमने जम्मू कश्मीर वही दिन मान लीजिए जून से ही कंपेयर कर लें तो एक आप जम्मू कश्मीर में देख लीजिए जून में ही, और एक आप देख लीजिए जून में ही केरल या तमिलनाडु में तो बहुत अंतर रहता है, ठीक है। इंडिया की ही बात कर रहे हैं क्योंकि मानसून को पता नहीं है कि बॉर्डर कितना है, ठीक है, ना ही हवाओं को पता रहता है कि बॉर्डर कितना है, ना ही आजकल के कोरोना को पता है कि बॉर्डर इंडिया का कितना है, पाकिस्तान का कितना है, चाइना का कितना है, ठीक है, तो उसको पता नहीं रहता है। इसी प्रकार आपका मानसून को भी पता नहीं है। चलिए आगे देखते हैं स्थिति तथा उच्चावच। उच्चावच मीन्स होती है ऊंचाई। ऊंचाई जैसे देखिए समुद्र तल से ऊंचाई, देखिए समुद्र तल से ऊंचाई, एक तो आपका जैसे भूपर्पटी है तो समुद्र के अगर नीचे की साइड आप गहराई देखते हैं तो उसका जो उच्चावच अगर आप स्थल से करते हैं तो जो ऊपर का पार्ट होता है स्थल का ऊंचा होता है तो उस पर पानी नहीं आता है आपका, तो वहाँ जहाँ पे हम रहते हैं। और एक आपका जो सतह होती है समुद्र की, तो वहाँ पे पानी भरा रहता है क्योंकि समुद्र की सतह नीचे रहती है, इसलिए वहाँ पे पानी भर जाता है समुद्र के रूप में, ठीक है। और अगर दूसरी बात हम स्थल पे करें तो देखिए क्या होता है, कहीं कहीं पे आपके गड्ढे होते हैं, कहीं जैसे आप मान लीजिए एक आपका हो गया समतल मैदान, दूसरा मान लीजिए हो गया आपका पर्वत, तीसरा मान लीजिए हो गया आपका पठार। तो देखिए समतल मैदान और पठार की अगर आप बात करते हो तो यहाँ भी आपको उच्चावच देखने को मिल गया। उच्चावच यानी ऊंचा और नीचा क्षेत्र। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं कि अगर कहीं ऊंचाई है और कहीं वहीं पे नीचाई है, ठीक है, यानी नीचा क्षेत्र है ऊंचा क्षेत्र है, तो वहाँ पे क्या फर्क पड़ेगा, क्या टेम्परेचर का फर्क पड़ेगा, क्या मौसम का फर्क पड़ेगा, क्या मानसून का फर्क पड़ेगा, क्या बरसात का फर्क पड़ेगा, क्या बरसात के प्रकार का फर्क पड़ेगा। बिल्कुल फर्क हर चीज़ में पड़ता है। जैसे कि हमने देखा था, क्या देखा था कि अगर हम कहाँ चले जाएँ, अगर हम हिमालय की ऊंची ऊंची चोटियों पर जाते हैं तो जो आपकी बरसात का प्रकार कैसा रहेगा, बरसात का प्रकार हिम में रहेगा, यानी जो वहाँ पर बरसात होगी वो हिम के रूप में होगी, यानी बर्फ के रूप में बरसात होगी हिमालय की ऊंची चोटियों पर। वहीं भी अगर आप समतल मैदान मान लीजिए, केरल तमिलनाडु मान लीजिए, ठीक है, या मतलब और भी राज्य हैं जो आपके जैसे कि आपका कौन सा है, MP है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक है, किसी भी राज्य की बात करते हैं तो वहाँ पे क्या है, अगर आप उधर पे देखते हैं तो हिमपात के रूप में बरसात नहीं होती है, बल्कि किसके रूप में होती है, बूंदों के रूप में होती है। तो ये ऊंचाई का ही तो कारण है, जो हमने कल देखा था, ऊंचाई का ही तो कारण है। ऊंचाई के कारण ही तो हिमालय में जो बरसात हो रही है वो हिमपात के रूप में हो रही है, यानी वर्षा जो है किसके रूप में हो रही है, बर्फ के रूप में हो रही है। और वहीं अगर MP की बात कर लें तो क्या वहाँ पे आपको हिमपात मिलेगा? नहीं मिलेगा। वहाँ पे क्या मिलेगा, वहाँ पे आपको बूंदे के रूप में बरसात मिलेगी, यानी लिक्विड के फॉर्म में बरसात मिलेगी। तो चलिए अब इसको आगे देख ही लेते हैं। अक्षांश की बात करते हैं, लैटिट्यूड होता है आपका अक्षांश। अक्षांश क्या होते हैं, ये रही हमारी पृथ्वी, ये रही हमारी भूमध्य रेखा, और भूमध्य रेखा के समांतर जो रेखाएं खींची जाती हैं इस प्रकार से आपकी, इस प्रकार से जो रेखाएं खींची जाती हैं, एक एक डिग्री पे आपकी रेखाएं खींची जाती हैं, हर एक एक डिग्री पे रेखाएं खींची जाती हैं, तो इनको हम कहते हैं अक्षांश। तो क्या अक्षांश से प्रभाव पड़ता है? तो आप एक चीज़ बताइए कि ये रही हमारी पृथ्वी, ये रहा भूमध्य रेखा, ये रहे हमारे अक्षांश, ठीक है, हमने अक्षांश खींच लिए। अब अक्षांश तो खींच गए, अब मैं इसको ब्लू करके आपको बताऊं कि ये रहा सूर्य, ठीक है, और जब सूर्य की किरणें पड़ेंगी तो कहाँ पे सीधी पड़ेंगी, सीधी किरणें सूर्य की कहाँ पे पड़ेंगी, एक तो भूमध्य रेखा पे पड़ेंगी, ठीक है, दूसरी आपकी जहाँ तक, क्योंकि देखिए आपकी जो पृथ्वी है 23.5 अक्षांश से, मतलब 23.5 डिग्री से झुकी हुई है, 23.5 डिग्री से अपने अक्ष पर झुकी हुई है। अब जब 23.5 से झुकी हुई है तो घूमेगी तो झुकेगी, ठीक है, इस प्रकार से नहीं है बल्कि इस प्रकार से है, ठीक है। 23.5 का अंश, 23.5 का इधर पे कोण बना रही है और अब ये घूमेगी, ये घूमेगी किस प्रकार से, इस प्रकार से, यानी पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। तो ये जो इसका 23.5 है, ये जो आपका 23.5 है ये घूमेगा, ठीक है, ये भी घूमेगा, ये उल्ट पुलट होगा आपका, ठीक है। तो ये देखिए क्या होता है कि ये जो रेखाएं हैं आपकी, एक मिनट के देखिए इधर पर ग्रीन रेखा में देखिए, इधर पे क्या होगा कि जब ये इस प्रकार से तिरछी है तो इधर पे क्या होगा, जो आपका 0 डिग्री है वो इस प्रकार से रहेगा, 23.5 इस प्रकार से हो जाएगा, 23.5 नीचे का इस प्रकार से, साढ़े मतलब इस प्रकार से चीज़ें आपकी उल्ट पुलट होंगी, यानी हल्की सी टिल्ट होगी, यानी टेढ़ी होंगी। तो ये सूर्य कहाँ तक अपनी किरणें सीधी पड़ सकती हैं, सूर्य की किरणें कहाँ तक सीधी पड़ सकती हैं? तो देखिए सूर्य की किरणें कहाँ तक सीधी पड़ती हैं, तो जो 23.5 आपकी कर्क होती है और नीचे जो 23.5 मकर होती है, यानी 23.5 ऊपर नॉर्थ और 23.5 नीचे साउथ हो गए आपकी कर्क मकर। और भूमध्य तो भूमध्य है ही, यानी भूमध्य रेखा तो भूमध्य है ही। तो सूर्य की किरणें क्या होती हैं कि एक तो आपकी 23.5 ऊपर तक यानी नॉर्थ और 23.5 नीचे साउथ तक, इतने ही मतलब इतनी ही जगह में यानी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में ही सीधी किरणें पड़ती हैं। अगर आप 23.5 से ऊपर जाते हैं या फिर 23.5 साउथ से नीचे जाते हैं तो यहाँ पे जो सूर्य की किरणें हैं इस प्रकार से तिरछी पड़ना स्टार्ट हो जाती हैं। अब आप एक चीज़ बताइए, अगर सूर्य की किरणें तिरछी पड़ेंगी तो जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया आपका 23.5 से मैंने क्या ले लिया, 35 अक्षांश ले लिया नॉर्थ, ठीक है, 35 अक्षांश नॉर्थ ले लिया। तो जब 23.5 तक ही सूर्य की किरणें सीधी पड़ सकती हैं तो क्या 35 तक पड़ेंगी सीधी? नहीं पड़ेंगी। यानी 35 अंश पर जो नॉर्थ है या साउथ है वहाँ पर सूर्य की किरणें सीधी नहीं पड़ेंगी, जिससे क्या होगा, टेम्परेचर उसका नीचे रहेगा। बस इतनी बात है कि अगर सूर्य की किरणें सीधी नहीं पड़ती हैं तो टेम्परेचर जो है नीचे रहेगा, यानी कम रहेगा, यानी सर्दी का मौसम रहता है। अब चलिए वही चीज़ है आपके आगे देखते हैं अक्षांश। क्या आप भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार पहले ही जानते हैं? तो नहीं जानते क्या आप? इसी क्लास 11 के फर्स्ट चैप्टर में तो हम लोगों ने देखा था कि भारत की स्थिति और भारत की स्थिति में हमने इसका अक्षांश और देशांतरीय विस्तार देखा था। जैसे आप इसके भूभाग का देखें, जैसे यानी मैंने बताया जैसे तमिलनाडु के कन्याकुमारी से देखें तो इसका है 8 डिग्री 4 मिनट। वहीं आप जम्मू कश्मीर का लास्ट पॉइंट देखें तो वो है आपका 37 डिग्री 6 मिनट, यानी इतना है इसका अक्षांशीय विस्तार। इधर पर देशांतरीय विस्तार से कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि जो आपका देशांतरीय विस्तार है वो समय और तिथि के लिए काउंट किया जाता है। तो यहाँ पे हमें ओनली अक्षांश देखना है, तो अक्षांश देख लीजिए, ये आपका 37 6 8 8 4 से 37 6 तक, 8 डिग्री 4 मिनट से, इसको मिनट पढ़ते हैं इस डैश को, ठीक है, 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ अक्षांश है। याद रखना नॉर्थ अक्षांश यानी उत्तरी अक्षांश है, क्योंकि दक्षिण में तो हमारा भारत है ही नहीं, तो दक्षिण की तो हम लोग बात ही नहीं करेंगे। चलिए आगे देखिएगा इसको थोड़ा।
ठीक है, आप यह भी जानते हैं कि कर्क रेखा पूरा पश्चिम दिशा में देश के मध्य भाग से गुजरती है। भाई क्या होता है इधर पे कि जो कर्क रेखा है हमारे 8 राज्यों को काटती हुई निकल जाती है। प्रवेश कहाँ से करती है? गुजरात से, ठीक है। फिर आता है थोड़ा राजस्थान का पार्ट भी ये कट कर देती है। सीधा सीधा एग्जाम में पूछता है एग्जामिनर कि इनमें से कौन से राज्यों में से कर्क रेखा नहीं गुजरती, या फिर पूछेगा कितने राज्यों में से होकर कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है। तो आप देखना कि कर्क रेखा पूरे 8 राज्यों से होकर गुजरती है। नंबर लिख लेना, नाम लिख लेना, लाइन से लिखना, मैं बोलने वाली हूँ, नंबर लाइन से लिखना, मैं लिखूंगी नहीं, मात्र बोलूंगी। फर्स्ट नंबर पर लिख लीजिए गुजरात, सेकंड में प्रवेश करती है राजस्थान, और थर्ड जो आपका स्टेट आता है एमपी यानी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश को क्या बोला जाता है? भारत का हृदय यानी भारत का दिल बोला जाता है मध्य प्रदेश को। क्यों? क्योंकि ये बीच में है, ठीक है। तो एमपी हो गया, एमपी के बाद आता है आपका छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बाद आएगा आपका झारखंड, झारखंड के बाद आता है जस्ट पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल के बाद आता है आपका त्रिपुरा, त्रिपुरा के बाद आता है मिजोरम। तो ये राज्य हैं आपके, कुछ याद रखना, ठीक है। कर्क रेखा जो है हमारे भारत को 2 पार्ट में डिवाइड कर देती है, ठीक है, और भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है। और इधर बता रखा है देश के मध्य भाग से होकर गुजरती है, यानी भारत को 2 पार्ट में डिवाइड कर रही है कर्क रेखा, ठीक है। सीधी सीधी बात हो, कर्क रेखा के बाद सूर्य की जो किरणें हैं सीधी नहीं पड़ती हैं, हमेशा ही तिरछी पड़ती हैं, और तिरछी पड़ेंगी तो भारत का जो उत्तर वाला हिस्सा है, यानी अगर आप उत्तरी हिस्से की बात करें तो उतना ज़्यादा टेम्परेचर नहीं रहता है, और जो आपका दक्षिणी भाग है भारत का तो वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, क्योंकि सूर्य की किरणें सीधी पड़ जाती हैं, ठीक है। और दक्षिण भाग यानी पेनिनसुलर इंडिया, तो इसी के कारण तो अभी हमने जब कल वाला चैप्टर किया था तो उसमें बता रखा था कि जो आपका उत्तर भारत के मैदान है वहाँ पे सर्दियों में मतलब गर्म कपड़े पहने जाते हैं, ऊनी वस्त्र पहने जाते हैं, ठीक है। और बल्कि अगर आप बात करते हैं दक्षिण भारत की, तो दक्षिण भारत में ऊनी वस्त्रों की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती, तो यही तो है, वहाँ पर टेम्परेचर सीधा पड़ जाता है, ठीक है, टेम्परेचर भी सीधा पड़ जाता है, कोस्टल एरिया भी अच्छा खासा है, तो उस चीज़ से प्रभाव पड़ता है। तो चलिए अब इसको थोड़ा आगे देखेंगे। इस प्रकार भारत का उत्तरी भाग शीतोष्ण कटिबंधीय में और कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित भाग उष्ण कटिबंधीय में। मैंने चीज़ आपको कल भी बताई थी कि अगर आप इस प्रकार से पूरा पृथ्वी बनाते हैं तो हो गया हमारा भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा के अगर आप बात करते हैं तो 23.5 कर्क को हम क्या कहते हैं? नॉर्थ। 23.5 कर्क नॉर्थ को क्या कहते हैं? 23.5 नॉर्थ को क्या कहते हैं? कर्क। और 23.5 साउथ को क्या कहते हैं? मकर, ठीक है। और फिर आपका 66.5 एक रहेगा, ठीक है, एक रहेगा आपका इधर पे 90, ठीक है, नॉर्थ है आपका इधर पे 66.5, यहाँ पे 90, तो ये हो गया आपका, ठीक है। अब इसमें क्या था देखिए, इधर पर कलर चेंज करके रेड कर लिया, मैं इसको कलर करने वाली हूँ। इधर पर देखिए तो मैंने रेड कर दिया, कितना कितना भाग रेड किया, 23.5 नॉर्थ से लेके 23.5 साउथ का भाग मैंने पूरा कलर किया हुआ है। अब बात करेंगे, मैंने ग्रीन कर दिया, ग्रीन कौन सा किया है, 23.5 नॉर्थ से लेके और 66.5 नॉर्थ, और बाद में 66.5 साउथ से लेके 66.5 साउथ 23.5 साउथ से लेके 66.5 साउथ। अब इधर पे देखना आसमानी, आसमानी कलर से मैंने क्या किया, आपका ऊपर वाला भाग इधर पे कर दिया है आसमानी से, ठीक है। तो ये क्या हो गया, आसमानी कलर जो आपका बताया हुआ है मैंने, इधर पे आपका 66.5, ठीक है, नॉर्थ है। तो अब जो 66.5 नॉर्थ से लेके 90 नॉर्थ तक जो पार्ट रहेगा आपका, ये रहेगा आपका अलग। तो मैंने तीन पार्ट में इसको डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो मैंने रेड से किया हुआ है इसको हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। क्या कहते हैं इसको? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। और 66.5 से 90 तक, 66.5 से 90 तक इसको क्या कहते हैं? 66.5 से 90 तक इसको कहते हैं शीत कटिबंधीय क्षेत्र। शीत कटिबंधीय क्यों कहते हैं? क्योंकि वहाँ पे हमेशा ठंड ही बनी रहती है, सूर्य की किरणें वहाँ पे पड़ती ही कम है, ठीक है। और यहाँ तक अगर आप पोल्स की बात करें तो आप 6 महीने का दिन 6 महीने का रात रहता है, तो आप बता सकते हैं आराम से कि किस प्रकार से वहाँ पे सर्दी पड़ती होगी। कि अगर 6 महीने का रात रहता है तो सर्दी की तो कोई बात ही नहीं है, यानी हमेशा ही सर्दी रहेगी। और दिन भी मतलब वहाँ पे जो रहता है ना 6 महीने का, तो वहाँ पे बहुत कम मात्रा में सूर्य की किरणें पहुँच पाती हैं। अब आगे की बात करिएगा तो देखिए आगे की बात करते हैं तो इधर पे कौन सा कलर कर लें, ठीक है, पिंक कलर कर लिया। अब इधर पे तो हमने देख लिया 66.5 नॉर्थ से लेके 90 नॉर्थ तक शीत कटिबंधीय होता है, ठीक है। और 23.5 साउथ से लेके 23.5 नॉर्थ तक आपको क्या होता है, शीत कटिबंध ना होके आपका उष्ण कटिबंधीय होता है। अब हम बात करते हैं बीच के भाग की, किसके भाग की? 66.5 और 23.5 के बीच के भाग की। तो ये तो क्या है आपका उष्ण, ठीक है, उष्ण कटिबंधीय हो गया आपका, शीत कटिबंधीय, तो हो जाता है आपका बीच वाला उपोष्ण कटिबंधीय। एक मिनट के लिए इसको देखना, शीतोष्ण, ठीक है, इसको उपोष्ण नहीं, इसको आप शीतोष्ण कह देंगे। क्या कहेंगे? शीतोष्ण। अब जो भारत की स्थिति है, अब भारत की स्थिति कैसी है, ये तो रहा आपका 0, ये रहा 23.5, तो भारत की स्थिति यहीं पे तो है। भारत की स्थिति इसी प्रकार से तो बनती है, कर्क रेखा ही तो भारत को <coughs> दो पार्ट में डिवाइड कर देती है। तो भारत का आधा हिस्सा क्या रहेगा, अगर आप कर्क रेखा के ऊपर की बात करें, अगर आप कर्क रेखा के उत्तर की बात करें तो ये रहा हिस्सा, अगर मैं इसको रेड करके बताऊं, ये हो गया हिस्सा कर्क रेखा के ऊपर उत्तर का हिस्सा हो गया। तो ये जो उत्तर का हिस्सा है किस में है आपका, 23.5 और 66.5 के बीच में है, तो उसको हम शीतोष्ण कटिबंधीय कह देंगे। और ये किस में है आपका, ये तो आपका 23.5 और 23.5 के बीच में, यानी 23.5 नॉर्थ से लेकर 23.5 साउथ के बीच में है, या आप ऐसा बोल सकते हैं 23.5 नॉर्थ से लेकर भूमध्य रेखा के बीच में। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, तो उसको उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहेंगे, ठीक है। तो भारत की स्थिति आपकी दो प्रकार की बनती है, यही कारण होता है कि कहीं पर सर्दी लगती है तो कहीं पर गर्मी, और फिर आपका ऊंचाई का भी तो हो जाता है धरातल से, ठीक है, पहाड़ पर्वत का भी तो आपका इधर पर रोल होता है, उससे भी तो सर्दी गर्मी का एहसास आपको होता है, उससे भी तो आपका टेम्परेचर नीचे ऊपर होता है। तो चलिए इसको थोड़ा आगे देखते हैं, एक ही चीज़ बार बार समझानी पड़ती है। चलिए आगे देखिएगा। इस प्रकार भारत का उत्तरी भाग शीतोष्ण कटिबंधीय है, बता दिया मैंने, और कर्क रेखा के दक्षिण में स्थित भाग कैसा है, उष्णकटिबंधीय। समझ में आ गया हो गया आपको, नहीं आया है समझ में तो आप लोगों को क्या करना है, एक बार फिर से इसको देखना है।
और अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता है तो मैं बताऊं आपको, क्लास 6 में मैंने आपको जोन पढ़ाए थे, यानी ये पेटी मैंने आपको जोन पढ़ाए थे कि कौन सा शीत है, कौन सा उष्ण है, कौन सा शीतोष्ण है। तो उसमें मतलब आपका जो है उसमें जो है चित्र दिया हुआ है, तो चित्र से आप लोगों को बखूबी समझ में आ जाएगा। इधर पे अब आपका बच्चों वाला खेल नहीं रहा, इधर पे आपको चित्र कहीं नहीं मिलेंगे। क्लास 11 की है आपकी, ठीक है, क्लास 11 की भूगोल है, इसलिए इसके कारण आपको चित्र यहाँ नहीं मिलेंगे। चलिए इसको थोड़ा आगे देखते हैं। देखिए, उष्णकटिबंधीय भूमध्य रेखा के अधिक निकट होने के कारण सारा साल ऊंचे तापमान में रहता है। किसकी बात कर रहा है? सीधी बात है, जहां से इस प्रकार से आपकी कर्क रेखा निकल जाती है और ये जो नीचे का क्षेत्र है ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आ जाता है, तो इसी की बात की इसने। इधर पे क्या होता है, इस वाले भाग की अगर बात करते हैं इंडिया की, तो यहाँ पे सूर्य की किरणें पूरे साल सीधी पड़ती हैं, ठीक है, क्योंकि जो सूर्य की किरणें हैं, ठीक है, यहाँ पे क्या रहेंगी, पूरे साल सीधी पड़ेंगी। अब सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी तो क्या होगा भाई, टेम्परेचर तो ज़्यादा रहेगा ना, ठीक है। सूर्य की किरणें आपकी कोई वो तो है नहीं कि ठंडी हवा चला देंगी, नहीं चलाएंगी ना, टेम्परेचर ही देंगी, तो इधर पे गर्मी ही रहेगी। तो वही बता रखा है कि सारा साल ऊंचा तापमान तथा कम दैनिक और वार्षिक तापांतर का अनुभव कराता है। वार्षिक तापांतर रहता है, ठीक है, और कम दैनिक रहता है और वार्षिक तापांतर। अंग देखिए, कर्क रेखा से उत्तर में स्थित भाग में भूमध्य रेखा से दूर होने के कारण उच्च दैनिक तथा वार्षिक तापांतर के साथ विषम jalvayu भी पाई जाती है। अब क्या होता है कि जैसे आप कर्क रेखा के जस्ट ऊपर जाते हैं, यानी कर्क रेखा के ऊपर की बात करते हैं, जैसे ये बन गया इंडिया, इंडिया इंडिया मुझसे बनता नहीं है मैप में इधर में, ठीक है, ये रहा आपका बीच में पार्ट, ठीक है। तो अगर आप इस पार्ट के ऊपर वाले पार्ट की बात करते हैं तो क्या रहेगा, भूमध्य रेखा से दूर है, क्योंकि ये तो 23.5 की रेखा है। भूमध्य रेखा आपकी कुछ इंडिया के नीचे से और नीचे से जाएगी, ठीक है, और नीचे से जाएगी थोड़ा, क्योंकि इंडिया आपका इधर पर 6 से 8 से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो अगर आप इधर की बात करते हैं तो और नीचे होगा। अब उस भूमध्य रेखा से ये वाला पार्ट तो आपका काफ़ी ऊपर है। अब काफ़ी ऊपर होने के कारण सूर्य की किरणें सीधी नहीं पड़ेंगी। अब सूर्य की किरणें सीधी नहीं पड़ेंगी तो क्या होगा, इधर पे जो टेम्परेचर है वो थोड़ा कम रहता है, ठीक है, और टेम्परेचर कम रहने के कारण jalvayu भी विषम रूप की पाई जाती है। अब चलिए आगे बात करते हैं हम हिमालय पर्वत। अभी हमने क्या देखा, अभी हमने अक्षांश देखे। अक्षांश से क्या प्रभाव पड़ता है, तो भाई टेम्परेचर का प्रभाव अक्षांश से पड़ता है, क्योंकि अक्षांश के अनुसार हम देखते हैं कि किस जगह पे सूर्य की किरणें किस प्रकार से पड़ रही हैं। जितना कम अक्षांश होगा, जैसे जैसे अगर मैं आपको बोलूँ, एक तो हो गया आपका 10 डिग्री अक्षांश, ठीक है, एक हो गया आपका 50 डिग्री अक्षांश। तो अगर मैं आपसे कह दूं कि इनमें से कौन सा अक्षांश, कौन से अक्षांश पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी, तो आप बड़े ही आसान तरीके से बताएंगे कि इसमें क्या होगा कि मैम जो 10 डिग्री है, जो 10 डिग्री अक्षांश है, यहाँ पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी, और 50 डिग्री पर कैसी पड़ेंगी, तिरछी पड़ेंगी। यहाँ पे कैसी पड़ेंगी, सीधी पड़ेंगी। तो यानी जैसे ही अक्षांश बढ़ता है, अक्षांश का नंबर बढ़ेगा, अक्षांश का अंश बढ़ेगा, वैसे ही सूर्य की किरणें कम होती जाएंगी। अब हम बात करते हैं हिमालय की। अभी हमने क्या देखा, अभी हमने देखा अक्षांश, अक्षांश का ऊंचाई और नीचाई देखा, अक्षांश का नंबर देखा। अब हम देखते हैं हिमालय पर्वत। अब हिमालय पर्वत से इनके कहने का क्या मतलब है कि जैसे अगर आप मान लीजिए कि आप यूपी बिहार के हैं, इतने ही होंगे, आप यूपी के होंगे, बिहार के होंगे, राजस्थान के होंगे, एमपी के होंगे, ठीक है। इसके बाद साउथ में तो वीडियो चल नहीं रही होगी आपकी, ठीक है, क्योंकि साउथ में तो आपका हिंदी चलता नहीं है, ठीक है, तो ये इसी जगह के लोग होंगे। यानी अगर आप इस एरिया के हैं तो यहाँ पे क्या है आपका समतल मैदान पाए जाते हैं, ठीक है, नदियों के द्वारा बनाए गए समतल मैदान मिलेंगे आपको। अब जब समतल मैदान मिलेंगे आपको तो अगर थोड़ा आप और ऊपर जाइएगा, मान लीजिए नेपाल भूटान निकल गए आप, जम्मू कश्मीर निकल गए, उत्तराखंड निकल गए, हिमाचल प्रदेश निकल गए, ठीक है, तो अगर आप थोड़ा और ऊपर जाते हैं तो आपको क्या मिलेगा, और ऊपर जाने से मिलेगा आपको जम्मू कश्मीर। और जम्मू कश्मीर मिलने के कारण क्या होगा, उधर मिलेगा आपको हिमालय पर्वत, ठीक है। हिमालय पर्वत मिलने के कारण क्या होगा, हिमालय पर्वत की है ऊंचाई ज़्यादा। अब इधर पे देखिए ऊंचाई क्या है, धरातल से ऊंचाई है। अभी हम ऊंचाई किसकी देख रहे थे, अक्षांश की। इसमें आप लोग डिफरेंस समझिएगा, अक्षांश की ऊंचाई में और धरातल की ऊंचाई में बहुत अंतर है, ठीक है। हमने अक्षांश की ऊंचाई देख ली, लेकिन अब हम देखेंगे हिमालय की ऊंचाई। अब हिमालय की ऊंचाई क्या है, अभी हम समतल मैदान में रहते हैं, जैसे मैं यूपी में रहती हूँ, ठीक है, आप लोग भी यूपी बिहार एमपी राजस्थान के होंगे, ठीक है। तो अगर आप इधर पर हो सकता है हरियाणा के हो, तो आपके सब मैदानी है, ठीक है, मैदानी क्षेत्र ही है। अब इसमें क्या होता है कि अगर आप हिमालय की बात करते हैं तो हिमालय का ऊंचाई ऊंचा वाला भाग है, जैसे अगर आप इधर रहते हैं, ये रहा है हिमालय, तो ये हो गया ऊंचाई। अब जैसे ही हम ऊपर की ओर जाते हैं, यानी क्षोभ मंडल की बात हो रही है, क्षोभ मंडल के बाद बात क्षोभ मंडल के अलावा कहीं की बात नहीं होगी, क्योंकि जो आपकी मौसम की दशाएं होती हैं या वायुमंडल जो है आपकी घनी कहाँ है, तो वो आपकी क्षोभ मंडल में है। जैसे ही आपका ऊंचाई बढ़ता है, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ आपकी वायु विरल होने लगती है। इस चीज़ को याद रखना कि वायु कैसी होने लगती है, विरल होने लगती है। और वायु विरल होने के कारण क्या होता है, टेम्परेचर भी इसका कम होने लगता है, क्योंकि जैसे जैसे ऊपर आप जाते हैं, ऊपर जाने के कारण वायु जो है हल्की होती जाएगी, हल्की सॉरी विरल होती जाएगी, यानी घनी नहीं रहेगी। अब विरल नहीं रहेगी तो जो उसका क्या होता है, अवशोषण करने की क्षमता होती है, जो टेम्परेचर यानी जो आपका सूर्य का प्रकाश आता है, जो सूर्य की ऊर्जा आती है, उसको जो वायु क्या करती है, अवशोषित करती है। अब अवशोषित करती है और जब विरल हो गई तो अवशोषित नहीं करेगी, सूर्य की किरणों को आराम से नीचे तक पृथ्वी तक आने देगी, पृथ्वी की सतह तक। तो क्या होगा कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वायु विरल होती है, और वायु विरल होने के कारण टेम्परेचर कम होने लगता है। क्यों कम होने लगता है? क्योंकि देखिए जो उसका जो सूर्य का प्रकाश आता है और वायु विरल होती है, तो जो वायु विरल होने के कारण क्या होगी कि सूर्य का प्रकाश सीधे ही पृथ्वी तक नीचे आ जाएगा, कोई भी बीच में उसको अवरोध नहीं बनेगा। जैसे आप बात करते हैं समताप मंडल की, तो समताप मंडल पे आपको ओजोन मिलती है ना, ओजोन, ठीक है, तो वहाँ का टेम्परेचर आपका हाई रहता है।
उधर का जो टेम्परेचर है हाई रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि जो ओजोन होती है वो यूवी रेज को क्या करती है, अवशोषित कर लेती है, यानी अपने आप में रोक लेती है, एक अवरोधक का कार्य कर लेती है। अब जब उस एनर्जी को वो रोकेगी, सूर्य की किरणों की एनर्जी को रोकेगी, तो वहाँ पर टेम्परेचर रहेगा ना। तो ओजोन रहती है समताप मंडल में, जहाँ पे ओजोन रहती है वहाँ पर टेम्परेचर इसका कैसा रहता है, हाई रहता है, क्योंकि यूवी रेज को ही रोक लेती है। यूवी रेज बड़ी खतरनाक होती है, ठीक है। अगर हमारे तक आ जाती हैं तो एक तो हमें त्वचा कैंसर होगा, दूसरी बात हमें मोतियाबिंद होगा, यानी सब मतलब सब कर्म धर्म हो जाएंगे अच्छे से, ठीक है। मोतियाबिंद भी हो जाएगा, अंधे काने भी आप लोग हो जाएंगे, और त्वचा कैंसर और कैंसर से कोई बचता ही नहीं है। यानी अगर ओजोन परत नहीं रहेगी तो क्या होगा, हम लोगों का बचना मुश्किल है। चलिए इसमें थोड़ा आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा क्या है, उत्तर में ऊंचा हिमालय अपने सभी विस्तार के साथ एक प्रभावी jalvayu विभाजक का भूमिका निभाता है। अब मैंने आपको कल भी बताया था कि इधर पे क्या होता है कि जो आपकी नॉर्थ पोल से हवाएं चलती हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए नॉर्थ पोल से जो हवाएं चलती हैं, पोल के साइड से हवाएं चलेंगी तो वहाँ पर ठंडी हवाएं रहेंगी, और वो जो ठंडी हवाएं होती हैं किस साइड चलेंगी, वो चलती हैं हमारे भारतीय उपमहाद्वीप की ओर। और जो भारतीय उपमहाद्वीप की ओर चलेंगी तो अवरोधक का कार्य कौन करता है, तो हिमालय अवरोधक का कार्य कर देता है, यानी हिमालय जो है उन हवाओं को रोक लेता है, इसलिए ठंडी वायु हम तक नहीं आ पाती है। अब वही चीज़ है, आगे देखिए, हिमालय अपने सभी विस्तार के साथ एक प्रभावी jalvayu विभाजक का भूमिका निभाता है। यानी अगर आप रसिया चले जाएं, मतलब रूस चले जाएं, और रूस को ही हम रसिया कहते हैं, तो देखिए अगर आप उधर चले जाएं तो आपको क्या मिलेगा, उधर पे आपको ठंडक का मौसम मिलेगा। लेकिन वहीं आप इंडिया की बात कर लें तो उतनी ठंडक आपको नहीं मिलेगी जितनी रसिया में मिलेगी। रसिया में क्यों मिलेगी ठंडक, क्योंकि वहाँ पर जो है उधर का जो अक्षांश है वो उच्च है, अक्षांश उच्च होने के कारण सूर्य का प्रकाश सीधा नहीं पड़ेगा, ठीक है। और दूसरी बात, अगर वहाँ की जो हवाएं हमारे भारतीय उपमहाद्वीप की ओर आती हैं तो मुख्य बात यहाँ पे क्या है कि हिमालय उनको रोक देता है, हिमालय उनको इंडिया के अंदर नहीं आने देता है, भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर प्रवेश नहीं करने देता है। और जब उसको नहीं करने देगा, क्योंकि हिमालय जो है, हिमालय आपका सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है, सबसे ऊंचा है, दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है। अब सबसे ऊंचा पर्वत है तो अब वो तो रोक ही लेगा ना, इतना ऊंचा है, पूरा दीवार की तरह खड़ा हो जाएगा हवाओं के बीच में, तो वो तो रुक जाएंगी हवाएं, तो ठंडी हवाएं हम तक यानी भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश नहीं कर पाती हैं। कौन सी, रसिया से आने वाली। अब चलिए थोड़ा इसको आगे देखिएगा, इसमें क्या है, यह ऊंची पर्वत श्रृंखला उपमहाद्वीप को उत्तरी भागों में उत्तरी पवनों से अभेद सुरक्षा प्रदान करती है। यानी उत्तरी पर्वतों को भी उत्तर की जो पवनें आती हैं, अगर आप इस प्रकार से बात करें, इधर से जो पवनें प्रवेश करेंगी यहाँ पर नहीं आ पाती हैं, ठीक है, उत्तर पवनों को क्या करता है, अभेद कर देता है, यानी रोक देता है। जमा देने वाली ठंडी पवनें उत्तरी ध्रुवी निकट के पैदा होती हैं, यानी जो उत्तर और दक्षिण ध्रुव होते हैं आपके, ठीक है, दो ध्रुव हैं, तो जो आपका उत्तर ध्रुव है वहाँ से क्या वहाँ से पवनें यानी जो हवाएं चलती हैं ठंडी, कहाँ से आपकी निकलेंगी? तो उत्तर ध्रुव से निकलेंगी ना। उत्तर ध्रुव आपका सबसे ठंडा रहता है, दक्षिण ध्रुव ठंडा रहता है, ध्रुव आपके ठंडे रहते हैं। तो उत्तर ध्रुव से जो अपनी पवनी ठंडी पवनें जो चल रही हैं वहीं से ही पैदा होती हैं, ठीक है। अब देखिए आगे, और मध्य तथा पूर्वी एशिया में आर पार बहती हैं। अभी क्या करती हैं, मध्य और पूर्वी एशिया में तो बह लेती हैं, ठीक है। यानी अगर आप बात करते हैं तो देखिए क्या है, अगर आप पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण की बात करें तो मध्य एशिया में बह लेती हैं, लेकिन हमारा भारत तो दक्षिण एशिया में है, ठीक है। और दक्षिण पूरब, तो देखिए भारत और दक्षिण पूरब की मानसून एक जैसा रहता है ना आपका, ठीक है, यानी यहाँ का जो है आपका मानसून एक जैसा रहेगा। तो वही चीज़ बता रखा है कि पवनें जो उत्तर ध्रुव से चलती हैं तो कहाँ कहाँ चलती हैं, पूरे दम से तो मध्य एशिया में घूमती हैं, ठीक है, आपके उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, किस्तान किस्तान वाले जो आपके राज्य देश हैं उनमें घूमती हैं। इसके बाद ये पूर्वी देशों में भी इधर पर घूमती हैं, लेकिन ये दक्षिण साइड नहीं आ पाती हैं। क्यों? क्योंकि अगर दक्षिण की अगर आप बात करें तो इंडिया में हिमालय पर्वत इस प्रकार से खड़ा है, तो दक्षिण में तो ये प्रवेश कर नहीं सकती, ठीक है, तो ठंडी पवनों को रोक देता है। इसी प्रकार हिमालय पर्वत मानसून पवनों को रोककर उपमहाद्वीप में वर्षा का कारण बनता है। अब इसमें एक चीज़ और है, तो हिमालय पर्वत जो है हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है, कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है, आप लोग खुद समझ गए होंगे कितना इंपॉर्टेंट है। पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण। अब जो आपका मानसून आता है यहाँ का, देखिए पश्चिम दक्षिण मानसून इस प्रकार से आप जब आपका प्रवेश करता है तो हिमालय से इधर पर टकरा जाता है, ठीक है, और टकरा जाने के कारण ये चाइना या फिर चाइना के बाद अगर आप बात करें रसिया, तो वहाँ पर नहीं जा पाता है, यहीं पर टकरा के बारिश करा देता है, नहीं तो यहाँ पर बारिश ही ना होती, ठीक है। अगर हिमालय ना होता तो इंडिया में बारिश ना होती, ठीक है, इंडिया में बारिश ना होती और रसिया की जो ठंडी पवनें या मतलब आप उत्तर ध्रुव की जो पवनें चली आ रही हैं रसिया को निकलते हुए, मध्य एशिया को निकलते हुए, वो हमारे इंडिया में प्रवेश करती हैं, तो वहाँ पे जाड़े का मौसम रहता है, ठीक है, यानी सब उलट पुलट हो जाता है आपका अगर हिमालय नहीं होता। पहली बात तो ऐसी कोई बात नहीं कि हिमालय नहीं होता, लेकिन अगर हम सोचें कि अगर हिमालय नहीं होता तो क्या होता, तो ना तो आपकी बारिश होती, ठीक है, क्योंकि बारिश आपकी कैसी होती है, पर्वतों से टकरा के ही होती है, ठीक। अब देखिए आगे, जल और स्थल का वितरण। तो अब जल और स्थल का वितरण देखते हैं। भारत के दक्षिण में तीन ओर हिंद महासागर और उत्तर की ओर ऊंची हुआ अविच्छिन्न पर्वत श्रेणी है, ठीक है। तो अविच्छिन्न पर्वत श्रेणी कौन सी है आपकी? हिमालय है, उत्तर में ही तो है, कुछ इस प्रकार से आपकी फैली हुई है, ठीक है। अर्धवृत्ताकार बोलते हैं इसको, ठीक है। हिमालय किस रूप में फैला हुआ है? तो अर्धवृत्ताकार रूप में फैला हुआ है, यानी वृत्त का आधा भाग एकदम आपको चाप जैसा लगेगा कि कुछ इस प्रकार से फैला हुआ है, अर्धवृत्ताकार यानी आधा गोले के आधा वृत्त के समान। अब बात की हुई है भारत के दक्षिण में जो है तीन ओर हिंद महासागर है, यही तो है कि ये रहा हमारा इंडिया। तो अगर इंडिया की अगर आप बात करते हैं तो ये अगर आप इस प्रकार से बात करते हैं, तीन ओर से हिंद महासागर है, इस साइड, इस साइड, इस साइड, और जो स्थल का भाग तीन ओर से घिरा हो पानी से, उसको हम क्या कहते हैं? प्रायद्वीप कहते हैं, यानी पेनिनसुला कहते हैं। तो इधर पे आपको BOB मिल जाएगा, बे ऑफ बंगाल, ठीक है, बे ऑफ बंगाल, बैंक ऑफ बड़ौदा नहीं मिलेगा इधर पे बे ऑफ बंगाल मिलेगा आपको। इधर पे देखिए, इधर पे क्या मिलेगा, अरब सागर मिलेगा, ठीक है। बे ऑफ बंगाल और अरब सागर, यहाँ पे मिलेगा आपको हिंद महासागर। अगर आप बात करें बे ऑफ बंगाल और अगर आप बात करें बे ऑफ बंगाल के बाद हिंद महासागर के, तो किसके हिस्से हैं ये अगर आप बे ऑफ बंगाल और अगर आप अरब सागर की बात करें, ये आपका बे ऑफ बंगाल हो जाएगा और दूसरा हो जाएगा आपका अरब सागर। तो ये जो बे ऑफ बंगाल और अरब सागर है किसके हिस्से हैं, हिंद महासागर के तो हिस्से हैं। तो हम सीधे सीधे बोल सकते हैं कि दक्षिण में भारत तीन ओर से हिंद महासागर से घिरा हुआ है। लेकिन अगर आपको तीनों के अलग अलग नाम बताने हो तो उत्तर में BOB bay of Bengal, दक्षिण में किससे घिरा हुआ है, अरेबियन सी, ठीक है। और दक्षिण की बात करेंगे तो आप हिंद महासागर, यानी आपका सीधी सीधी बात है पूरब, पश्चिम और ये आपका दक्षिण, ठीक है। और उत्तर में तो आपको हिमालय मिलेगा ही, ठीक है। अब देखिए आगे क्या है, स्थल की अपेक्षा जल क्या होता है, देर से गर्म होता है। इस चीज़ को नोट कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि स्थल की अपेक्षा जो होता है जल क्या होता है, देर से गर्म होता है और देर से ये ठंडा होता है। यानी जो स्थल का आपका भाग होता है बहुत जल्दी तो क्या करता है, बहुत जल्दी तो किरणों को अवशोषित करता है, बहुत ही जल्दी छोड़ देता है, ठीक है। अगर आप बात करें इंडिया की, अगर आप पेनिनसुला इंडिया की बात करें और अगर आप इधर पे आप BOB यानी बे ऑफ बंगाल या फिर आप अरेबियन सी की बात करें, तो इन दोनों पे अगर सूर्य की किरणें पड़ती हैं, ये आपका पानी हो गया, ये आपका इधर पे स्थलमंडल हो गया, ठीक है। अगर इन दोनों पे सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो कौन सी चीज़ जल्दी गर्म होगी, कौन सा स्थल जल्दी गर्म होगा या कौन सा स्थल जल्दी ठंडा होगा। तो देखिए जल्दी गर्म स्थल की अपेक्षा जल कैसा होता है, देर से गर्म होता है। जब जल देर से गर्म होता है, स्थल जल्दी से गर्म होता है, तो क्या रहेगा, सीधी सीधी बात है। आप लोग एक काम करना, छत पे एक लोहे की रॉड रख देना, एक बाल्टी पानी रख देना, ठीक है। तो अगर आप उसको 1 घंटे बाद या 10 मिनट बाद, 15 मिनट बाद, जितने भी मिनट बाद आपको लगे कि गर्म हो गई है, उसको छूना, तो छूने से आपको एहसास होगा कि जो लोहे की रॉड है वो ज़्यादा गर्म आपको दिखेगी, किसकी अपेक्षा, उस जल की अपेक्षा। तो वही चीज़ आपके इधर पर लगती है, ठीक है। ठोस जो होता है अवशोषित जल्दी कर लेता है, ठीक है। तो इसने क्या किया, इसने क्योंकि इसके कण पास पास रहते हैं ठोस के, तो इसने जल्दी से अवशोषित किया। अब जल्दी से उसके सूर्य की किरणों को अवशोषित करेगा स्थल, तो क्या होगा, जल्दी से गर्म होगा, और जल्दी से गर्म हो गया, ठीक है। और जल्दी से छोड़ भी देता है, ठीक है, रात के समय जल्दी से छोड़ भी देता है। अगर आप बात करें तो देखिए जल्दी से ठंडा भी हो जाता है, तो जल्दी से गर्म भी होता है, जल्दी से ठंडा भी होता है, किसकी अपेक्षा, जल की अपेक्षा। इस चीज़ को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। आगे देखिए, और देर से ठंडा होता है, ठीक है। स्थल की अपेक्षा जल क्या होता है, देर से गर्म होता है, और जल क्या होता है, देर से ठंडा होता है। यानी सीधी सीधी बात है कि स्थल जल्दी से गर्म भी होगा और स्थल जल्दी से ठंडा भी होगा। चलिए अब आगे देखिए, जल और स्थल के इस विभेदी तापन के कारण भारतीय उपमहाद्वीप में विभिन्न ऋतुओं में विभिन्न वायुदाब प्रेशर विकसित होते हैं। अब इसमें क्या होता है, वायुदाब प्रेशर बनने लगते हैं। तो इसको थोड़ा ध्यान से समझना कि ये जो आपका जो विभेद तापन है, यानी जो इतना अंतर आ रहा है तापन में कि जल्दी ठंडा होता है स्थल और जल्दी गर्म होता है स्थल, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, 1 मिनट के लिए देखना कि जब आपका जो स्थल है ये रहा आपका स्थल, ठीक है, और ये रहा इधर पे जल। अब ये स्थल हो गया, ये जल हो गया। अब स्थल क्या करेगा, जल्दी से क्या करेगा, ये जल्दी से तो गर्म कर देता है। अब जैसे ही जल्दी से गर्म करेगा तो इसके कांटेक्ट में आने वाली वायु, यानी जैसे ही इसको किरणें लगेगी सूर्य की तो जल्दी से गर्म होगा, और जल्दी से गर्म होने के कारण जो इसमें इसके कांटेक्ट में नीचे वायु रहेगी, इसके सरफेस पे, पृथ्वी के जो स्थल मंडल के सरफेस पे वायु रहेगी वो क्या करेगी, जल्दी से गर्म होगी ना। और जब जल्दी से वायु गर्म होगी तो गर्म वायु क्या होती है भाई, ऊपर उठने लगती है, क्योंकि गर्म वायु हल्की होती है और हल्की चीज़ तो आपकी ऊपर उठती है। अगर आप एक गुब्बारे को उड़ाते हैं तो वो ऊपर क्यों उड़ जाता है? अगर आप एक लोहे की रॉड को उड़ा दीजिए, क्या वो ऊपर की साइड उड़ेगी? नहीं उड़ेगी। तो गर्म वायु क्या होती है, ऊपर की साइड उड़ेगी। अब लोग गर्म वायु ऊपर की साइड उड़ गई। अब जब गर्म वायु ऊपर की साइड उड़ गई तो आप एक चीज़ बताइए कि जो नीचे का हिस्सा है, यहाँ से तो वायु खत्म हो गई ना, गर्म वायु ऊपर की साइड उड़ती है तो ये नीचे का हिस्सा क्या रहेगा, इधर से खत्म हो गया, नीचे से वायु ऊपर चली गई। अब नीचे से वायु जब ऊपर चली जाएगी तो जल के यहाँ पे क्या है, ठंडी वायु है, तो वो ठंडी वायु क्या करती है, इधर से आके इसके स्थान इसका ले लेती है, ये स्थान इसका ले लेती है। तो ये आपका कुछ चक्कर चलता रहता है, ये स्थान इसका ले लेती है। तो फिर ये वायु क्या करेगी, फिर ये कॉन्टैक्ट में आके गर्म होगी, ठीक है, फिर से इसके स्थल में आएगी, नीचे इसके सरफेस से कॉन्टैक्ट में रहेगी, सरफेस से कांटेक्ट में होने के कारण गर्म होगी, गर्म होने के कारण फिर ऊपर उठेगी, फिर ऊपर उठेगी, और ऊपर उठने के कारण जैसे ही वायु ऊपर की साइड जाती है तो आपको पता है कि ऊपर की साइड जाने पर वायु हो जाती है भारी, भारी मतलब हो जाती है ठंडी, और ठंडी होने के कारण कंडेंसेशन हो जाता है। इधर पे कंडेंसेशन यानी संघनन हो जाता है, और संघनन जैसे ही होता है, यानी जैसे ही वायु जो है आपकी, जैसे ही गर्म वायु ठंडी होती है और ठंडी होने के कारण क्या करती है, ऊपर से बरसात नीचे की साइड कर देती है, क्योंकि ठंडी होने के कारण हो जाती है भारी, और भारी चीज़ कहाँ तक ऊपर में टंगी रहेगी, नहीं टंगी रहेगी ना, तो जस्ट ही नीचे क्या कर देती है, बारिश कर देती है। तो यही आपका चक्कर चलता रहता है, इधर पे चक्कर नहीं चक्कर चलता रहता है, ठीक है, चक्कर चलता रहता है। जल अगर है, जल के यहाँ पे ठंडी वायु तो वो इधर पे आएगी, ये ऊपर जाएगी। और रात के समय आपका जस्ट उल्टा हो जाता है। रात के समय पे देखिए क्या होता है, इधर पे ही मैं आपको दिखा दूँ। रात के समय पे देखिए इधर पे कौन सा कलर, इधर पे देखिए पिंक कलर कर लिया। रात के समय क्या होगा, रात के समय आप लोग बताइए गर्म स्थान कहाँ रहेगा, क्योंकि देखिए रात के समय जल्दी से ठंडा हो जाएगा, क्या स्थल मंडल जल्दी से ठंडा हो जाएगा, लेकिन जल जल्दी से ठंडा नहीं होगा। यानी जल की जो स्थल मंडल है, जल का जो है ना, जल की जो सरफेस है वो गर्म रहेगी। अब जल की सरफेस होने के कारण यहाँ से वायु ऊपर उठेगी, और जल की सरफेस अगर गर्म रहेगी तो वायु ऊपर उठेगी, नीचे का हिस्सा खाली हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, स्थल मंडल पे जल्दी से ठंडा हो जाता है, और जल्दी से ठंडा होने के कारण यहाँ पे वायु इधर पे आएगी। तो उल्टा चक्र चलता है। अगर आप दिन के समय बात करें तो वायु कहाँ से आती है, वायु जलमंडल से कहाँ को जाती है, स्थल मंडल को जाती है, ठीक है। और अगर आप वहीं पर रात के समय की बात कर लें तो रात के समय पे क्या होगा, रात के समय पे जल गर्म रहता है, ठीक है। तो क्या होता है कि स्थल मंडल से ठंडी वायु कहाँ पे जाती है, जलमंडल की साइड जाती है। इस चीज़ को याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको समझा दिया है, इसको नोट कर लेना।
आगे देखिएगा क्या होता है, वायुदाब में भिन्नता, वायुदाब में विभिन्नता मानसून पवनों के उत्क्रमण का कारण बनती है। इसको देखना एक मिनट के लिए, इसमें क्या बता रखा है, इसमें वायुदाब देखना था हमें। जल और स्तर के इस विभेद तापन के कारण भारतीय उपमहाद्वीप में विभिन्न ऋतुओं में विभिन्न वायुदाब प्रेशर विकसित होते हैं। तो वायुदाब प्रेशर आपके विकसित होते हैं, तो इसको देखिए हम थोड़ा आगे देखेंगे। अब वायुदाब प्रेशर में देखिए आगे बहुत सारी चीज़ें दी हुई हैं वायुदाब प्रेशर के बारे में, तो हम उधर पर देखेंगे। अभी जल्दी जल्दी से देख लीजिए क्योंकि टाइम जो आपका है काफ़ी हो चुका है और हमने टॉपिक अभी तक एक भी कवर नहीं किए हैं। अब देखिए समुद्र तट से दूरी, तो ये बहुत प्रभाव पड़ता है आपका समुद्र तट से दूरी का। जैसे देखिए लंबी तटीय रेखा के कारण भारत के विस्तृत तटीय प्रदेशों में समकारी jalvayu पाई जाती है, ठीक है। यानी जहाँ जहाँ पे आपको इसको तटीय विस्तार मिलेगा वहाँ पे आपको एक जैसी jalvayu मिलेगी, ठीक है, एक जैसी jalvayu मिलेगी। जैसे अगर आप बात कर लें किसकी, आप गोवा महाराष्ट्र की बात कर लीजिए, केरल तमिलनाडु की बात कर लीजिए, इधर पे आप उड़ीसा आंध्र प्रदेश की बात कर लीजिए, तो मतलब सेम सेम jalvayu तो मिलेगी ही। अब देखिए भारत के अंदरूनी भाग समुद्र के समकारी प्रभाव से वंचित रह जाते हैं। यानी अगर आप बात कर लीजिए यूपी बिहार की, एमपी की, राजस्थान की, अब यहाँ पे जब समुद्र नहीं है आपका तो क्या है, इसका जो अंदरूनी भाग है भारत के समुद्र के समकारी प्रभाव से वंचित हो जाते हैं, यानी इनको नहीं मिल पाता है इस चीज़, ये तटीय रेखा नहीं मिलेगी। और तटीय रेखा नहीं मिलेगी तो चीज़ें आपकी थोड़ी अलग रहेंगी ना, क्योंकि जो है वायुदाब आपका इधर का उधर होता रहता है, ठीक है। वायु प्रेशर आपकी वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, ठंडी वायु फिर से उसका स्थान लेती है, तो इस प्रकार से जो चक्र चलता है वो इधर पे उतना अच्छा नहीं चल पाएगा। अब थोड़ा आगे देखिएगा, यही कारण है कि मुंबई तथा कोंकण तट के निवासी तापमान की विषमता और ऋतु परिवर्तन का अनुभव नहीं कर पाते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि मुंबई तथा कोंकण तट आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है, तो कोंकण तट देखिए इधर पे आपको अगर आप इस प्रकार से बनाते हैं तो इधर तो आपका काठियावाड़ तट था, ठीक है, काठी, और फिर हमने बोला था काठी की माला, यानी इधर पे मिलेगा आपको मालाबार तट। काठी की माला कौन ने पहनी, यानी कोंकण तट, तो ये मिल गया आपको बीच का तट कोंकण तट, ठीक है, ये मिल गया आपको कोंकण तट। तो आप मुंबई और कोंकण तट की अगर बात करते हैं तो ठीक है, तो मुंबई और कोंकण तट की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या बता रखा है कि अब एक ही जैसा स्थान है ना मुंबई कोंकण तट, तो ऋतु परिवर्तन का आपको अनुभव ज़्यादा नहीं मिलेगा, आप उतना ज़्यादा नहीं देख पाएंगे। दूसरी ओर समुद्र तट से दूर देश के आंतरिक भागों में, जैसे बात करिए दिल्ली, दिल्ली तो आपकी कहीं पे भी नहीं लगती है ना, दिल्ली जो है आपकी, या आप यूपी की बात कर लें, आप बिहार की बात कर लें, राजस्थान की बात कर लें, हरियाणा की बात कर लें, एमपी की बात कर लें, तो क्या यहाँ के तट जो हैं समुद्र से लग रहे हैं? नहीं लगेंगे ना। तो अगर इसके तट समुद्र से नहीं लग रहे हैं तो आपका प्रभाव कुछ और पड़ेगा मौसम पर। दूसरी ओर समुद्र से दूर देश के आंतरिक भाग जैसे कि आपका दिल्ली, कानपुर, अमृतसर में मौसमी परिवर्तन, दिल्ली कानपुर, कानपुर आपको वहाँ मिलता है यूपी में, अमृतसर पंजाब में, तो यहाँ पे क्या होता है मौसमी परिवर्तन पूरे जीवन को प्रभावित करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे प्रभाव आपका काफ़ी पड़ता है। हम बात करेंगे समुद्र तट से ऊंचाई, तो समुद्र तल से ऊंचाई भी बहुत ज़्यादा प्रभाव करती है।
ऊंचाई के साथ तापमान घटता है जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे। ऊपर यानी मैंने बात की है किसकी, क्षोभ मंडल की। याद रखना किसकी, क्षोभ मंडल की बात कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि मौसमी दशाएं आपकी क्षोभ मंडल में ही मिलती हैं। तो समुद्र तल से ऊंचाई देखिए, समुद्र ऊंचाई के साथ तापमान कैसा होता है, घटने लगता है। जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे समुद्र तल क्या होगा, वो सॉरी टेम्परेचर क्या होगा, घटने लगेगा, ठीक है, हमें वैसे ही पता है। और घटता क्यों है, विरल वायु के कारण विरल वायु के कारण पर्वतीय प्रदेश क्या होते हैं, जो आपके पर्वत में प्रदेश हैं, तो पर्वतीय प्रदेश मैदानों की तुलना में अधिक ठंडे होते हैं। जैसे कि अगर आप बात कर लें यूपी और दूसरा बात कर लें आप अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है, अगर आप इनकी बात करते हैं तो देखिए जो आपके क्षेत्र मैंने आपके बताए हैं कौन कौन से, एक तो मैंने आपको हिमाचल प्रदेश, ठीक है, दो मान लीजिए, आप नेपाल भी ले सकते हैं, भूटान भी ले सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अगर हम इंडिया हैं तो इंडिया वाले हैं तो इंडिया का क्षेत्र ले लीजिए, अरुणाचल प्रदेश ले लीजिए, हिमाचल प्रदेश ले लीजिए, और एक ले लीजिए आप यूपी। अब यूपी के मैदान आपको पता है गंगा के मैदान है, गंगा के मैदान आपके समतल मैदान है, ठीक है, ठीक है, समतल मैदान यानी प्लेन एरियाज हैं, ठीक है। और इसके बाद अगर आप अरुणाचल प्रदेश की बात करेंगे तो पहाड़ी क्षेत्र है, और ये पहाड़ी क्षेत्र कैसा है, पहाड़ी क्षेत्र तो समुद्र तल से ऊंचा रहेगा। अब समुद्र तल से भाई ऊंचा है तो समुद्र तल से अगर ऊंचा है तो पर्वतीय क्षेत्र है, और ऊंचा है तो अगर ऊंचाई की साइड हम लोग जाते हैं क्षोभ मंडल में तो टेम्परेचर नीचे गिरता है, और टेम्परेचर नीचे गिरता है तो वहाँ पर ठंडक रहेगी। जैसे देखिए आगरा और दार्जिलिंग, आगरा और दार्जिलिंग देख लीजिए, आगरा देख लीजिए यूपी में, दार्जिलिंग, ठीक है, एक ही अक्षांश पर स्थित है। अब देखिए इसमें क्या है, मान लीजिए ये रहा आपका पृथ्वी, ये रहा 0, ये रहा 23.5, ठीक है। तो अगर आप 23.5 मान लीजिए मैंने आपको 23.5 ले लिया, तो मान लीजिए यहाँ पे आपका दार्जिलिंग, यहाँ पे आगरा, तो मान लीजिए एक ही अक्षांश पर है, ठीक है, मान लीजिए 23.5 पर है। मैंने इधर पर काउंट नहीं किया है कि कौन से अक्षांश पर है, लेकिन अगर आप मतलब हमें उदाहरण समझना है तो हम लोग मान लेते हैं कि 23.5 अक्षांश पे है। लेकिन इधर पे अगर आप देखते हैं तो जैसे अगर आप कहें दार्जिलिंग, तो दार्जिलिंग में आप पहाड़ी खड़ी कर दीजिए तो दार्जिलिंग में पहाड़ी खड़ी हो गई। अब दार्जिलिंग जो है पहाड़ियों पर है, आगरा जो है समतल मैदान में, तो ऊंचाई नीचाई का किसका फर्क पड़ जाएगा, आपका ऊंचाई नीचाई का फर्क पड़ जाएगा। अब अक्षांश एक ही है लेकिन ऊंचा नीचा हो गया, ठीक है, तो उस चीज़ से फर्क पड़ेगा, तो उससे क्या होता है, उससे टेम्परेचर फर्क पड़ेगा। एक ही अक्षांश पर स्थित है, किंतु जनवरी में आगरा का तापमान आपका 16 डिग्री सेल्सियस, जबकि दार्जिलिंग का कितना गिर जाता है आपका 4 डिग्री सेल्सियस गिर जाता है। किसकी बात की है, जनवरी की, आगरा और दार्जिलिंग की, ठीक है। तो इसका मतलब पहाड़ियों से भी फर्क पड़ता है क्योंकि ऊपर जाने पर फर्क पड़ता है। उच्चावच, भारत का भौतिक स्वरूप अथवा उच्चावच क्या होता है, देखिए तापमान, वायुदाब, पवनों की गति एवं दिशा तथा ढाल की मात्रा और वितरण को प्रभावित करता है। अब उच्चावच होता है भाई ऊंचाई, ठीक है। अब इसको थोड़ा समझना, उच्चावच क्या होता है, ऊंचा नीचा क्षेत्र। जैसे बात करें यूपी के मैदान देख लीजिए, अगर आपको यूपी नहीं देखना तो आप हिमाचल चले जाइए, नहीं हिमाचल जाना तो आपको असम चले जाइए, असम नहीं सॉरी सिक्किम चले जाइए। भाई सिक्किम नहीं जाना, इंडिया में ही नहीं जाना, आप लोग नेपाल निकाल जाइए, तो नेपाल में आपको ऊंचा, नेपाल जो है नेपाल क्षेत्र में ऊंचाई देखने को मिल जाएगी, ठीक है। नेपाल से निकल के आप लोग तिब्बत चले जाइए, उधर पे आपको ऊंचा क्षेत्र मिल जाएगा हिमालय का, ठीक है। तो अब वही आपका उच्चावच, कहीं पे ऊंचा क्षेत्र है, कहीं पे नीचा क्षेत्र है, तो उच्चावच से प्रभाव पड़ता है। किस किस चीज़ पर प्रभाव पड़ रहा है? उच्चावच पर। उच्चावच पर पड़ेगा आपका प्रभाव तापमान पर, ठीक है, टेम्परेचर पर। टेम्परेचर हमने देख लिया, जैसे हम ऊंची साइड जाएंगे टेम्परेचर कम होगा। वायु प्रेशर पर, तो मैंने ही बताया ना कि अगर आप ऊपर की साइड जाएंगे तो वायु आपकी विरल होने लगेगी, और वायु विरल होगी तो प्रेशर भी आप पे कम पड़ेगा ना। जैसे मान लीजिए खड़े हैं आप, ठीक है, इधर आप खड़े हैं, ठीक है, ये तो सूर्य बन गया, नहीं सूरज नहीं बनाना ना हमें, इस प्रकार से दो हाथ लगाने हैं। और देखिए इधर पे ये खड़े आप, अब देखिए ऊपर का पूरा इस प्रकार से जो है ना आपका, इस प्रकार से मान लीजिए आप इस प्रकार से वायु प्रेशर लिए घूम रहे हैं, इस प्रकार से घूमते भी हैं, ठीक है, आपका जो ऊपर का पूरा होता है ना, आप खोपड़ी पर प्रेशर लगता है वायु का, ठीक है, इस प्रकार से आप वायु प्रेशर लिए घूम रहे हैं। देखिए अब आपको क्या करना है, अब आपने बोला नहीं नहीं यूपी में ही रहना, हमें कहाँ जाना है, तो हमें जाना है अब नेपाल। अब आप नेपाल चले जाइए, नेपाल की किसी ऊंची पहाड़ी पे चले जाना, नेपाल की किसी या जम्मू कश्मीर की किसी ऊंची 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 पहाड़ी पर चले जाना। अब क्या मान लीजिए आपने क्या किया, आप इधर से आप ऊंचाई पर गए, 3-5 किलोमीटर, 5 किलोमीटर ऊंचाई पर चढ़ गए आप हिमालय के पर्वत पर। तो देखिए जो 5 किलोमीटर के नीचे का क्षेत्र आप छोड़ के आए हैं वो वायु दाब आपकी खोपड़ी से कम होगा ना, यानी आपके सिर से वो 5 किलोमीटर का वायु दाब कम हो जाएगा ना। यानी जैसे ही आप ऊपर की साइड जाते हैं, उच्चावच यानी ऊंचाई की साइड जाएंगे तो वायु प्रेशर यानी एयर प्रेशर कम होगा, ठीक है, होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि वायु विरल भी हो जाती है, ठीक है। तो वायु जब विरल हो जाएगी, ठीक है, यानी बहुत ज़्यादा घनी नहीं रहेगी तो वैसे भी प्रेशर कम होगा, ठीक, इतनी बात हो गई। पवनों की गति भी इससे प्रभाव पड़ती है, पवनों की दिशा में भी प्रभाव पड़ता है, इसको थोड़ा हम आगे देखेंगे। तथा ढाल की मात्रा, तो ढाल की मात्रा में भी प्रभाव पड़ता है और वितरण को प्रभावित करते हैं। और अब जब ये सारी चीज़ें हैं तो बरसात के वितरण को तो प्रभावित कर देंगे ना, ठीक है। तापमान, वायुदाब और ठीक है, और ये आपकी पहाड़ियाँ हैं, जहाँ पहाड़ियाँ नहीं मिलेंगी पवन उससे नहीं टकराएगी या मानसून उससे नहीं टकराएगा, ठीक है, तो बारिश नहीं कराता है। जैसे कि अगर आप बात करते हैं, जैसे कि बात करिए इधर पूरा भी ये रहा पश्चिम, ये रहा उत्तर, ये रहा आपका दक्षिण, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण हो गया। तो इधर पर मान लीजिए राजस्थान में अरावली आपकी फैली हुई है। अब आपका पश्चिम दक्षिण, दक्षिण पश्चिम मानसून आ गया, दक्षिण पश्चिम मानसून, तो क्या होता है दक्षिण पश्चिम मानसून पता है क्या करता है, अरावली के समानता निकल जाता है, यानी अरावली से टकराता ही नहीं है, ठीक है, उसके होने के बावजूद भी उसका कोई प्रभाव नहीं है, यानी अरावली से टकराता ही नहीं है ये मानसून। जब नहीं टकराता है तो इसी के कारण क्या होता है कि आपका राजस्थान में बारिश नहीं आती है, ठीक। अब चलिए थोड़ा आगे देखेंगे, आगे देखिएगा उदाहरण जून और जुलाई के बीच पश्चिमी घाट। तो जून जुलाई में अगर आप बात करते हैं पश्चिमी घाट, पूरब घाट, पश्चिमी घाट, इस साइड पूरब हो जाएगा, इस साइड पश्चिमी, और पश्चिमी घाट तथा असम के पवनाभिमुख ढाल अधिक वर्षा प्राप्त करते हैं। तो देखिए असम और पश्चिमी घाट के जो जून जुलाई के महीने होते हैं यहाँ पे पवनाभिमुख ढाल होता है। पवनाभिमुख ढाल समझ लीजिए क्या होता है, इंपॉर्टेंट है। ये रहा आपका पर्वत, पर्वत में क्या होता है, ऊंचा है पर्वत, ये भी यहाँ पे आपका मानसून आया तो ये क्या करता है, इसी से टकरा के बारिश करा देता है इसी ढाल पे, ठीक है। और ये जो सेकंड वाला ढाल होता है आपका, यहाँ पे सूखा पड़ जाएगा। तो अगर आप देखें तो पर्वत के एक पर्वत के दोनों साइड के अगर ढाल की कंपेयर करें, ऊंचा पर्वत होने के कारण, ठीक है, जिससे टकरा के बारिश आपकी हो सके, तो क्या होता है कि एक साइड तो आपको बहुत ज़्यादा बारिश का क्षेत्र मिलेगा, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होगी, बहुत ज़्यादा बारिश होगी, अच्छी खासी बारिश होगी, लेकिन उसी के दूसरे साइड आपको क्या मिलेगा, तो उसी के दूसरे साइड आपको सूखा की स्थिति मिल जाएगी। तो वही चीज़ इसने बता रखा है कि अगर आप पश्चिमी घाट की बात करते तो ये रहा आपका पश्चिमी घाट, और यहाँ पर जैसे ही मानसून टकराता है तो मानसून आपका फैल जाता है, ठीक है, यहाँ पर मानसून इससे टकरा के बारिश करा देता है। लेकिन अगर आप इस साइड की बात करें तो यहाँ पे बारिश आपकी ना के बराबर होती है। क्यों? क्योंकि मानसून उससे टकरा के निकल नहीं पाता पश्चिमी घाट से, ठीक है। और वही चीज़ हमें देखने को मिलती है असम में। तो यहाँ पे क्या होता है, एक ढाल में पानी रहेगा, एक ढाल में बरसात नहीं होगी। जबकि इसी दौरान पश्चिमी घाट के साथ लगा दक्षिणी पठार पवन विमुख स्थिति के कारण कम वर्षा प्राप्त करता है। दक्षिण पठार क्या है आपका, दक्कन का पठार, ये रहा आपका इंडिया, ये बन गया आपका दक्कन का पठार। ये दक्कन के पठार के साथ साथ ये रहा हमारा पश्चिमी घाट। अब देखिए इधर पे क्या होता है, ये आया मानसून आ गया, अब इसने इस साइड बारिश करा दी। अब आप देखेंगे कि जो आपका इधर पे दक्षिण का पठार है, तो दक्षिण के पठार की अगर आप बात करते हैं तो ये हो गया दक्षिण पठार का पूरब, ये हो गया दक्षिण के पठार का पूरब के बाद पश्चिम, ठीक है। तो दक्षिण के पठार का पश्चिम घाट, ठीक है, तो दक्षिण के पठार का पश्चिम भाग जो यहाँ पे बारिश नहीं होती है। तो वही चीज़ है कि दक्षिण पठार पवन विमुख स्थिति के कारण क्या करता है, कम बरसात पा पाता है, यानी कम बरसात प्राप्त करता है इंडिया पठार, ठीक है। ये घाट, इधर से बरसात आएगी, मानसून इससे टकराएगा, इधर पर बरसात हो जाएगी, लेकिन इस साइड इसका पवन विमुख ढाल हो जाता है पश्चिमी घाट का। तो ये जो आपका क्या है, ये जो क्या है आपका जो पठार वगैरह है ना, दक्षिण के पठार, यहाँ पे बरसात नहीं होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार इसलिए मैं आपको रिपीट करवा रही हूँ। चलिए आगे देखते हैं, वायुदाब तथा पवनों से जुड़े कारक। तो वायुदाब एवं पवनों से जुड़े कारक कितना रह गया आपका इधर, तो आपका एक एक पेज में ही, चलिए इसको थोड़ा देखेंगे, एक एक पेज में ही आपका एक घंटा हो जा रहा है। चलिए देख लेते हैं आगे, वायुदाब तथा पवनों से जुड़े कारक। तो क्या है आपका वायुदाब और क्या है पवन जुड़े, यानी पवन क्या क्या है, मतलब इससे मतलब पवन और वायुदाब क्या प्रभाव पाड़ते हैं, तो इसको देखते हैं। भारत की स्थानीय jalvayu, ठीक है, भारत की जो स्थानीय यानी भारत की जो स्थल की jalvayu है, यानी स्थानीय, यानी मतलब स्थानीय स्थानीय होता है, में पाई जाने वाली विविधता को समझने के लिए निम्नलिखित तीन कारक हैं। कौन कौन से हैं? फर्स्ट देखिए, वायुदाब तथा पवनों का धरातल पर वितरण, यानी वायुदाब और पवनें कहाँ पे कैसी हैं, कहाँ पे वायुदाब ज़्यादा है। ऐसा तो है नहीं कि वायुदाब सेम रहेगा, ऐसा तो है नहीं पवन एक सी हर जगह चलेगी, हर जगह ठंडी चलेगी, हर जगह एक ही दिशा में चलेगी, ऐसा तो कुछ है नहीं, ठीक है। तब अगर ऐसा होता तो फिर आपके कहीं पे मौसम ही चेंज ना होते। और देखिए इसमें क्या है कि वायुदाब आपका कहीं पे कम रहेगा, कहीं पे ज़्यादा रहेगा, पवनें क्या रहेंगी, कहीं पे कम रहेंगी, कहीं पे ज़्यादा रहेंगी, कहीं पे किसी दिशा में चलेंगी, कहीं पे किसी दिशा में चलेंगी। अब बात करिए आगे का, तो भूमंडलीय मौसम को नियंत्रित करने वाले कारकों, जो आपका भूमंडल है उस मौसम, भूमंडलीय मौसम को नियंत्रित करने वाले कारकों एवं विभिन्न वायु संहतियों एवं जेट प्रवाह, जेट धारा आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा गौर से समझना, एवं जेट प्रवाह के अंतर्वाह द्वारा उत्पन्न ऊपरी वायु संचरण। तो ये जेट प्रवाह जो है आपकी कितनी चलती है, 9 से 13 किलोमीटर के ऊपर चलती है, नीचे नहीं चलती है। कहाँ चलती है, 9 से 13 किलोमीटर के ऊपर। अगर आप यूपी में बैठे हैं तो उसको ऊंचे की साइड देखना, ऊंचे की साइड 9 से 13 किलोमीटर छलांग मार देना, ठीक है, वहाँ पर आपकी जेट प्रवाह चलता है, यानी जेट धारा चलती हैं, और जेट धारा जब चलेंगी तो उसको हम क्या करेंगे, क्या कहेंगे, उसको जेट प्रवाह कह देंगे, चलेंगी तो उसको प्रवाह कहेंगे ना। तो क्या बता रखा है कि जेट प्रवाह के अंतर्वाह तथा उत्पन्न ऊपरी संचरण, ऊपर चलेंगे तो ऊपरी संचरण ही होगा ना, ठीक है, ऊपरी वायु संचरण। अब देखिए शीतकाल में पश्चिमी विक्षोभ, अब शीतकाल में क्या होता है, ठंडियों के मौसम में पश्चिम से विक्षोभ आता है, पश्चिम से हवाएं आएंगी तो उसको हम पश्चिमी विक्षोभ कहेंगे। तथा दक्षिण पश्चिमी मानसून काल में उष्णकटिबंधीय अवदाबों के भारत में अंतर्वहन के कारण उत्पन्न वर्षा की अनुकूल दशा है। तो ये आपकी कुछ चीज़ें हैं, इसको थोड़ा देखिए, एक तो और रह गया है। उपर्युक्त तीन कारकों की क्रियाविधि को शीत व ग्रीष्म ऋतु के संदर्भ में अलग अलग भांति से समझा गया है। तो देखिए शीत ऋतु में आपकी जो पवन धाराएं हैं अलग चलती हैं, ठीक है, वायुदाब आपका अलग रहेगा। ग्रीष्म ऋतु में वायुदाब अलग रहेगा। शीत ऋतु में आपकी जो जेट धाराएं हैं कहीं से चलेंगी, ग्रीष्म ऋतु में कहीं से चलेंगी। तो देखिए सबसे पहले इसमें दिया हुआ है शीत ऋतु में मौसम की क्रिया, यानी शीत ऋतु में ये लोग बताएंगे कि कहाँ पे सूर्य का प्रकाश पड़ता है, सीधा किस रेखा पे पड़ेगा, किस अक्षांश पे पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे लोग बताएंगे कि कहाँ पे यहाँ पे क्या होता है, जो आपकी जेठ धारा शीत ऋतु में कहाँ चलेंगी, ग्रीष्म ऋतु में किस दिशा में चलेंगी, या फिर वायुदाब शीत ऋतु में कहाँ ज़्यादा होगा कहाँ कम होगा, या फिर ग्रीष्म ऋतु में वायुदाब कहाँ ज़्यादा होगा कहाँ कम होगा। तो देखिए एक एक पेज ही हो पा रहा है क्योंकि जो आपका चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका एक एक पॉइंट समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो शीत ऋतु में मौसम की क्रिया और ग्रीष्म ऋतु में मौसम की क्रिया हम लोग कम करेंगे, कल करेंगे, सॉरी कम नहीं कल करेंगे। और देखिए क्या है कि अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप लोग अगर मुझसे कॉन्टैक्ट करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपको फेसबुक और इंस्टाग्राम की लिंक मिलेगी, ठीक है, उधर से जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। मैसेज डाल देना, मैं आपका मैसेज रीड करके आपकी जो भी प्रॉब्लम इस क्वेश्चन से रिलेटेड होगी मैं उसकी सॉल्व कर दूंगी। तो देखिए अब इसमें कल आएंगे हम, कल कहाँ से देखेंगे, तो शीत ऋतु में मौसम की क्रियाविधि कल देख लेंगे। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।